तो दोस्तों LTTS यानी कि l&t technology services ने अपने क्वार्टर थ्री के नंबर को डिस्क्लोज कर दिया है। तो चलिए देखते हैं क्या है क्वार्टर थ्री के नंबर्स के अंदर और करते हैं मार्केट के साथ, मार्केट के एस्टीमेट के साथ कंपेयर और देखते हैं कि क्या मार्केट के एस्टीमेट को कंपनी के जो नंबर है वो आपको बीट कर पाया कि नहीं कर पाया। तो डाटा बेसिकली मिलियंस में दिया गया है, मैं आपको करोड़ में कन्वर्ट करके समझाता हूँ। तो देखिए पिछले क्वार्टर की बात करें तो पिछले क्वार्टर में कंपनी का टोटल रेवेन्यू जो कंपनी ने ऑपरेशन के थ्रू जनरेट किए थे दो हज़ार तीन सौ छियासी करोड़ के आसपास, पिछले साल दो हज़ार एक सौ सत्तावन करोड़, जबकि अभी देखें तो कंपनी का रेवेन्यू दो हज़ार चार सौ इक्कीस करोड़ के आसपास आपको देखने को मिला। तो साल दर साल देखें तो साल दर साल कंपनी के रेवेन्यू के अंदर एक अच्छी खासी तेजी आपको देखने को मिली, अप्रोक्सीमेटली बोल सकते हैं बारह परसेंट के आसपास की तेजी है साल दर साल। वहीं अगर क्वार्टर क्वार्टर जाते हैं तो क्वार्टर क्वार्टर कंपनी के रेवेन्यू के अंदर एक हल्की सी तेजी आपको देखने को मिली, अप्रोक्सीमेटली बोल सकते हैं दो परसेंट के आसपास की तेजी है। मैं आपको बता दूं कंपनी ने दो हज़ार चार सौ इक्कीस करोड़ का रेवेन्यू इस क्वार्टर में शो किया, जबकि मार्केट का जो एस्टीमेट था दो हज़ार चार सौ चौवन करोड़ के आसपास था। तो आप कह सकते हैं कि कंपनी का जो एस्टीमेट था उसी के आसपास कंपनी का जो रेवेन्यू है वो आपको देखने को मिला है। मार्केट का एस्टीमेट ये भी था कि क्वार्टर क्वार्टर कंपनी का रेवेन्यू 2.8% के आसपास आपको बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा। वहीं देखें तो 1.8% के आसपास कंपनी का रेवेन्यू बढ़ता हुआ देखने को मिला है। तो ऑलमोस्ट बोल सकते हैं कंपनी का जो एस्टीमेट था, मार्केट का जो एस्टीमेट था उसके आसपास ही, उससे थोड़ा सा कम ही कंपनी का रेवेन्यू देखने को मिल रहा है। खर्चे की बात कर लेते हैं तो देखिए पिछले क्वार्टर में कंपनी ने एक हज़ार नौ सौ इक्यानवे करोड़ खर्च किए थे, पिछले साल एक हज़ार सात सौ इक्यानवे करोड़। अभी देखें तो कंपनी खर्चे दो हज़ार अट्ठारह करोड़ के आसपास आपको देखने को मिले। तो कंपनी के खर्चे देखें तो कंपनी के खर्चे इस क्वार्टर में बहुत हद तक कंपनी ने कंट्रोल किए, जो कि एक अच्छी बात है। चलिए कंपनी का नेट प्रॉफिट क्या है वो देखते हैं। पिछले क्वार्टर में कंपनी ने तीन सौ पंद्रह करोड़ का प्रॉफिट दिखाया था, पिछले साल दो सौ अंठानवे करोड़। अभी देखें तो कंपनी का प्रॉफिट तीन सौ छत्तीस करोड़ के आसपास है। मैं आपको बता दूं मार्केट का जो एस्टीमेट था कंपनी के प्रॉफिट के अंदर वो था तीन सौ बत्तीस करोड़ के आसपास, कंपनी ने शो किया है तीन सौ छत्तीस करोड़। तो ये एक अच्छा है कि मार्केट का जो एस्टीमेट था उससे एक परसेंट के आसपास ज़्यादा कंपनी का जो प्रॉफिट है वो आपको देखने को मिला है। जबकि साल दर साल जाते हैं तो साल दर साल कंपनी का प्रॉफिट के अंदर एक बेहतरीन तेजी आपको देखने को मिली, अप्रोक्सीमेटली बारह परसेंट के आसपास का जंप है। वहीं अगर क्वार्टर क्वार्टर जाते हैं तो क्वार्टर क्वार्टर भी कंपनी के प्रॉफिट के अंदर एक अच्छी खासी तेजी, अप्रोक्सीमेटली छः परसेंट के आसपास की तेजी है। चलिए कंपनी के ईपीएस क्या है वो देखते हैं। पिछले क्वार्टर में उनतीस रुपये चौरासी पैसे का ईपीएस, पिछले साल अट्ठाईस रुपये के आसपास, अभी देखें तो बत्तीस रुपये के आसपास आता हुआ देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल अगर नंबर को समराइज करें तो नंबर देखने में तो बहुत शानदार लग रहे हैं, अच्छे लग रहे हैं, लेकिन जब मार्केट के एस्टीमेट की बात करते हैं तो ये जो नंबर कंपनी के द्वारा शो किए वो मार्केट के एस्टीमेट के आसपास ही आपको देखने को मिल रहा है। तो चलिए बस आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, साथ में साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।